खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाईए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए नमस्कार स्वागत है आपका मैं हूँ आपके साथ आस्था कोशिक आज करिन बेहज शुब और बहुत अच्छा है क्योंकि आज है कोजगर पूजा यानि के आज के दिन माना जाता है लक्षमी जी का जन हुआ था और शरत कुनिमा भी इसको कहते हैं इसके लावा वालमी की जैनती भी है तो आज के इस खास दिन पर ढेट सारी बाते इसी से समंदित हम गुरु जी से पूछेंगे और रोजमर्णा वाली बातें भी होंगी जिसमें आप राशी फल, विचार, जन्म दिन सब के बारे में जानेंगे तो चलिए करते हैं शुरुआत राम राम गुरुजी माभारती को प्रणाम करता हूं आज सब कैश गुरु बाता पिता को प्रणाम करता हूं मचे, सब को बहुत सारा लाज प्यार और सभी लोगों को सुबह सुबह के राम राम और कितने सारे इतिहार हैं इस दिन वाल्मी जैन्ती, मा लक्ष्मी की जैन्ती और उसके बाद कार्थिक पूर्णी माँदी से कहते हैं कितना सारा आनम नहाज के लिवस में तो सबसे पहले मारे शीवार्णी की को प्रणाम करते हैं जिनके वेसे हम अपनी भड़वान राम को मासीता और उस युग को जान पाए हैं और साथी साथ आज हम बहुत महत्पूर बात करेंगे कोजागर पूजा की मा लक्ष्मी की पूजा की और इस दिन की गई पूजा का बहुत ही सूपरिणा मिलते मैं ने दिखा है तो गुरुजे शिरुवात इसी से कर लेते हैं कि आखिर कोजागर पूजा है क्या और कैसे की जाती है अश्रिन मास की पूर्णिमा को कोजागरी वरत रखा जाता है इस दिन मा लक्ष्मी की पूजा की जाती है शरद पूर्णिमा भी इस दिन मनाई जाती है इस दिन की एक बहुत बड़ी विश्षिष्टा होती है चंद्रमा इस दिन चंद्रमा सोना कलाओं से युक्त होता है और इस दिन जो चंद्रमा का प्रकाश हम पर या धरती पर परता है उसको अम्रत माना जाता है भगवान श्री कृष्ण भी इस दिन रास करते हैं रास का मतलब क्रीडा है इसको कुछ अन्य रूप में ना देखा कीजिए ये क्रीडा करते हैं वहां के सब गोपिया खटे होकर क्रीडा करते हैं आप लोग भी जो पूजा मैं बताओंगा तो कीजेगा जो मैं अभी कह रहा हूं इसका अर्थ तब आपको समझ में आएगा मालक्ष्मी की पूजा किस समय करनी है कैसे करनी है ये जरूर समझ लीजेगा वैसे भी जो वर्ल्ड बेंग, आमाएफ, आर्बी आई वगेरा के रिपोर्ट्स आ रही हैं तो ऐसे में तो मालक्ष्मी की अराधना जितनी जादा हो जाया चाही है जन कल्याण के लिए, देश कल्याण के लिए और आज के दिन गुरू जी कहते हैं कि अमरिद बरस्ता है आसमान से और मुझे तो याद है कि पहले कहा जाता था कि चांद की तरफ देखे सुई में धागा डालो तो उससे आखों के रोशनी तेज होती है अब यह स्थर की किमबद अंपिया है लेकिन इसके पीछे धार्मिक वजह क्या है और किस तर आपको करनी है पूजा यह सब कुछ हम गुरू जी से जानेंगे लेकिन पहले राश्री पल मेश विश्वर बिदुनाग कर राशी का हाल सुनी है मेश विश्वर राशी शाम तक आपका समय बहुत अच्छा है कुछ बढ़िया काम करने की कोशिश कीजेगा बस एक सावधानी आपको ज़रूर परतनी है इस दिन आप धन के लेन देन में बहुत सावधान रहें उपाय क्या करना है दूर या दूर से बनी चीजों का दान दे और इस दिन क्रोण मत कीजेगा बिश्वर राशी यह दिन अच्छा है लाब देने वाला दिन से दोगा ये कुल मिलाके आपके दौरा किये गए कारें बनते नजर आ रहे है तोड़ी सी मेहनत तो ज़्यादा करनी पड़ेगी कुछ फ्रस्टेशन भी होगी लेकिन दिन अच्छा है च्पर ना करें बसे एक सावधानी रखे इस दिन जो बोने बहुत सो समझ कर बोने और उपाय के तौर पर जिन दूर या दूर से बनी वी चीज़ों का दान जरूर करते है मित्रनाशी मित्रमनली से बहुत अच्छा वेवार कीजेगा और मांके स्वास का ख्याल रखेगा बागी तो ये दिन आपके लिए अच्छा है बस एक छोटी सी साथधानी वाहन चलाएं तो बहुत साथधानी से चलाएं उपाय क्या करना है इस दिन को बहतर बनाने के लिए आलू का दान जरूर कर दीजेगा करकराशी समय आपके लिए अनुकूल है यद भी कुछ तनाव तो रहेगा भविश्य की चंता आपको सताएगी लेकिन फिर भी समय अनुकूल रहेगा लेकिन एक छोटी सी साथधानी स्वास्त को लेकर जरूर लखेगा उपाय क्या करेंगे दिन को बेतर करने के लिए ओम नमशुवाय कर जब करें श्रुम दिन का भी शेक करें फिर अपने काम पर जुट जाएगे तो जान लिजे दिन को अच्छा बनाने के उपाय और साथानिया भी अपने राश्यों के हिसाब से नोट करते चलिए और अब है परवरिष टिप की बारी गुर जी वो क्या है दूद से संबंदित एक खास बात आपसे करना चाहता हो बार बार दूद को गरम नहीं करना चाहिए और बार गरम किया गया दूद बच्चों को नहीं पिलाना चाहिए तो एक बार जब दूद आता है घर में उसको अच्छे से चान लीजे और उसको थोड़ा सा गरम कर लीजे और रख दीजे और उसके बाद तभी गरम कीजे जब उसको पीने की जरूरत हो या जब उसको पीना हो ठीक है ना बार-बार गरम कर दे बद दूर का प्रभाव नश्ट हो जाता है तो ये बहुत महत्वपून बात थी मुझे तो नहीं पता थी अब देखिए आपको आज पता चल गई है तो आगे से जरूर ध्यान रखिएगा और अब उन लोगों की बाद जनका है आज जनदिन गुरुजी उनका साल कैसा होगा जिनका भी आज जनम दिन है उन्हें जनम दिन की हम लोग की ओड़ से धेख सारी शुपकाम ना है आपके आगे आने वाले बारा महिने बहुत अच्छे हैं लेकिन खटे मीठे हैं अभी तो मीठा समय चलेगा इसलिए को चिंता की बात नहीं बीस फरवरी तक मीठा समय चलेगा आपके द्वारा के गयकारे स्थापित होंगे आगे बढ़ेंगे आप अच्छे परिवर्तन भी कर सकते हैं लेकिन बीस फरवरी से लेकर सितंबर तक थोड़ा सा कमजोर समय चलेगा आप ध्रम के अवस्ता में रहेंगे कुछ इजलत नजने भी आप ले सकते हैं रिश्टेनातों को लेकर बहुत साधानी बरतनी होगी एक खास बात जो आपको ध्यान रखनी हैं खास तोर से वो लुक जो अपने वेपार में परिवर्तन करना चाहते हैं या नौकरी में परिवर्तन करना चाहते हैं बिल्कुल करें बिन्दास होकर करें लाब भी मिलेगा लेकिन ये लाब आपको एक से डेड़ वर्ष बाद मि इसलिए मन पक्का करके परिवर्तन कीजेगा, नहीं तो परुशानी महसूस करने लगेंगा, उपाय क्या करना है, हर शरीवार को लोहे के बरतन में तेल डाले, सरसों का, उसमें अपना चेहरा देखें, और उसको किसी दूसरे लोहे के बरतन में रख दीजेगा, जो बरतन भर जाए उसका दान कर दीजेगा, और बड़े बुजर्गों की सलहा के बिना, सला माने बिना कोई कारें मत कीजेगा, फिर अपने आप सब ठीक होगा, All the best! तो खटे मीटे अनुभाव वाला है साल, लेकिन उपाय नहीं भूलना है, जो गुरुजी ने आपको बताया है, गुरुजी आज हम कोजगार पुजा की बात कर रहे हैं, आखिर कैसे की जाती है, ये पुजा और किन बातों का रखें ध्यान? ये बहुत सरल है, बहुत सरल है, शरत पुर्णिमा को पुजागार पुर्णिमा भी कहते हैं, और इस रात को क्या करना चाहिए? खीर बनाने चाहिए, कोई चावल की खीर बना सकता है, कोई चॉले हुते है, उनकी खीर बना लेता है, और इसको आस्मान के नीचे रखना चा भख जरूर दीजिएगा, नहीं तुम पता है क्या होगा, बिल्ली पी जाएगा, और लोगे सोचे रजाएंगे, रोशनी अंदर नहीं पहुंची लेकिन खाली हो गया बरतन, तो उसे अच्छे से धक रग दीजिएगा, और ऐसे इसे इस्थान पर रखे जगा, जहां धूल और जब पूर्माटिथी पून हो जाए, जो मैं आपको बताने वाला हूँ, जब पूर्माटिथी पून हो जाए, तो फिर आप उसको पहले तो बाटिएगा, और फिर स्वंग रहन कीजिएगा, अब आप इतनी से बनाये, इतनी बनाये, यह आपके उपर डिपेंट करता ह मा लक्षमी का यंत्र वो इस दिन कागस पर काढ़ लीजिएगा और उसको सामने रखकर मा लक्षमी के पृतिमा के सामने रख दे या छट पर ऐसी बैठें या अपने पूजा स्थान पर बैठें वहां और और कुछ नहीं तो उन लक्षमी नमहा का जब करते रहे कब तक पू बाप्तों हो रही है तो इस समय तक आप मा लक्षमी की पूजा करेंगे इसके अलावा और क्या किया जा सकता है मा लक्षमी के 108 नामों का जब किया जा सकता है शिरी सुक्तम का पाठ किया जा सकता है ठीक और दो बज़ के 38 मिनट के उपरां आप दुश्राम करें फिर जब सुभा को उठे इसना ना भी करेंगे तो सबसे पहले आप गडेश जी को भोग लगाएंगे मा लक्षमी जी को भोग लगाएंगे वोई जो खीर आतमें तयार की है और उसके बाद भगवान शिव भगवान पार्वती कार्थिके भहिया अधी सब लोगों को भोग लगाने के बाद फिर खीर बाठियेगा और साथी साथ छोटी बच्चियों और इस्तियों को जिनको जरूरत हो उनको कुछ नकुछ उपार भी देने हैं एक खास चीज अपने भाग्य को बली करने के लिए इस रात में समय में आपको बताऊंगा पूजा का जो लोग चंद्रमा का जब करते हैं उनके भाग्य को बहुत जबरदस्त परिला मिलता है क्योंकि सुला कनाव युक्तु सुला गुड युक्तु चंद्रमा इस दिन प्रत्वी पर अम आपने करना है सफेज चंदन की माला मिल जाए श्वचक की माला मिल जाए इस रात पूर्णियमा को आप यदी इस तरह से पूजा और जाप करेंगे मंत्रभी गुरुजी ने आपको बता दिया है कितने चमतकारीग लावदस में चिपे हुए हैं हम आगे सब कुछ जानेंगे इसका समय भी और किस तरह आपको जब का ध्यान रखना है किन बातों को नहीं करना है वो सब कुछ पूछेंगे लेकिन उससे पहले शुबर शुब समय जान लीजे आज का नोट कीजें पहले शुब समय फिर collabor समय दूबूमूर्त रहेगा शाम को 4gesetz के 10 में से 5 बच के 4 मिट तक डुलिक कार रहेगा दुपेर में 2.90 मेंरे 25 में 4 बच 27 में से 2 बच 3 मिट तक यंब पर आखो कार रएगा श्रम चार बच 2 में से 5 बच 50 मिट तक शुब समय में अभी ज तो समझ दीजे दिन का कोई भी महत्वपून काम है important meeting है कुछ नया या बड़ा शुरू करना है तो शुब समय क्या रहेगा वो गुरुजी ने आपको बता दिया और अब राशी पल गुरुजी बीच की चार राशियों का दिन कैसा होगा सिंग कन्या तुलावद विश्चिक राशी का हाल सुने सिंग राशी आपके लिए दिन अच्छा है इसलिए निश्चन्त हो कर आगे बढ़िए धन कियामत भी हो सकती है लेकिन एक छोट इसी साथानी ज़रूर बरतनी है इस दिन अपनी उम्र से बड़े लोगों को नाराज मत कीजेगा उपाई क्या करना है सूरे को जल दीजे शेहिद बाटिए अपने काम पर जुट जाए करने राशी यह दिन समहल के चलने वाला है लेकिन लाब देने वाला दिन है यह बस आपको वैवार अच्छा करना पड़ेगा क्रोट से बचना पड़ेगा और एक चोटी सी साथानी इ तुला राशी यह वक्त आपके लिए अच्छा है आपके मेहनत के अच्छे परिड़ाम आपको मिलेंगे लेकिन तनाव जरूर रहेगा कहीं धरुदार भागदौर भी हो सकती है एक चोट इसी साथानी जरूर बरतनी होगी इस दिन बहुत सोंस समझ कर अपनी माग कहिएग और किसी के भेकावे में मत आईएगा उपाए क्या करना है चावल का दान कीजिए अपने काम पर जुटिये और वो सब्चिक करेंगे ब्रश्चिक राशी भाषा के वज़े से नुक्सान हो सकता है इसलिए बहुत तोल मोल कर और बहुत प्रेम से अपनी बात को कहिएगा अन्य था परशानी काफी बढ़ जाएगी जिन लोगों को कोई रोग है वो अपनी दवाईया और डॉक्री सलह को अच्छे से माने अन् हमने काम पजटें तो दिन को अच्छा बनाने के लिए उपाय और सावधानिया आप नोट करते जाएं और जरूर करें क्योंकि दिन को अगर सुन्दर बनाना है तो थोड़ी मेहनत भी जरूरी है और आप पूजा का वो मुहुर्त जिसके बाद आपको खुशियां खुशि जो लोग चंद्रमा की या मालक्षमी की साधना कर रहे हैं या यंद्व का जब कर रहे हैं वो 11 बच के 43 मेंट से लेकर 2 बच के 38 मेंट तक अपने जब करें तो नियुनतम आपको 11 बच के 43 मेंट से 12 मेंट तक तो यह पूजा करनी ही है और उसके बाद अच्छा रहेगा पूर्ण माशी तिथी पूर्ण होने तक आप लगातार जब अत्वा सुप्तम का पाठ या चद्रमा का जब करते रहिएगा एक अजीब सी बात आजकल मैंने देखी ये फैल रही है निशीत काल जो होता है यह निशीत काल इसको बूलते हैं बड़े पवित्र समयों में से एक माना जाता है लेकिन अब सोचल मीडिया पेला दिया प्रेत काल है जी मैंने भी सुनाए गुरुजी मतलब लोगभाग ब्रह्म मुहुर्त को लेकि इतना जादा पजशिव रहते हैं मदुर्गा की जो साधना है यह नौरातों का जागरह रहो तो इसी समय में होता है तो अगर हम परेतों की पूजा करते हैं तो दिशीत काल की पूजा कोई सवरускो पूजा माना जाता है इसी समय में जो update plugins लेमानाधि आप कते हैं उससे सिर्धिया प्राप्थ होती हैं saja तो बिलकुलस तरह करनी है पूझा और किस मोहुर्थ में करनी है यह आपने जान लिया है तो आप इस शर neighboring महालक्षरमी कि जो पूझा करें वो पूरे विदिविधान से रहे 3 तारीकी रात में मूर्थ प्रारम्द होगा और चौधा तरीक की सुभार दो बचके अर्टिस मिनट तक यह मूर्थ रहेगा रिपीट कर रहा हूं अच्छा खासा समय है आपके पास और अब अंतिम चार राशियों के बाद गुरू जी उनका दिन कैसा होगा यानि धनु मकर कुम्हर बीन राशी का हाद धन और आशी आपकी घलती से आपका कुछ नुकसान होता हूँ दिखाई दे रहा है अपने स्वास्त का भी आपको विश्वेश खाल रखना होगा एक छोटी सी साफधानी जरूर बढ़ते इस दिन किसी की सलह जरूर मान लीजेगा खास तो जिस पर आप विश्वास करते ह उसके सला मान लीजेगा समय से पंगा मत लीजेगा उपाय क्या करना है हल्दी और आदू का दान कीजिए प्रभुजी सब्ठीक करेंगे मकार राशे यह वक्त आपके लिए धन प्रसिद्धी प्रतुष्ठा आधी दिलाने वाला है इसलिए मेनस से अपने काम पर जटे रहिए वह आपको सब्ठीक रखेंगे बस एक छोटी से साफधानी जरूर बरतियेगा कि इस दिन वाद विवाद लिन नहीं उनजना है उप कुंब राशी भाग्यपक्ष थोड़ा कमजोर तो है लेकिन यदि आप मेनत ज़ादा करते हैं आप समय से कुशलता पूर रख अपना काम करते हैं तो आपको लाव मिलता नजार आ रहा है विद्धियातियों के लिए ये दिन बहुत अच्छा है इस दिन की गई पढ़ाई बनाए गए नोट से आपको बहुत फायदा होगा आगे जाके इसलिए जो कॉंपुटेटिव एक्जैम्स के तयारी कर रहे खास्तों से वो खुब चम के पढ़ाई करें एक छोटा छोटी सी साथधानी ज़रूर बरत दीजेगा इस दिन इस दिन आप तेजी से दौर भाग करते या सीडियां चड़ते उतरते या बिजली पर काम करते फुड़ा अलेट जादा रहें उपाय क्या करना है ओन रुदराय नमा का जब कीजेगा और तिल से बनी भी मिठाई यदि आपको मिल जाए तो उसका दान कर दीजेगा किसी को तो तो जी सब ठीक करेंगे मेन राशी थोड़ा इंफेक्शन का डर लग रहा है तो जिन लोगों को इंफेक्शन रहता है वो इस दिन अपनी स्वास का बहुँ जादा ख्याल लखें ठंडी चीजें खाने से परहेज रखिएगा लेकिन आपको कोई शुब समचार अच्छा समचार अचानक मिल सकता है या अचानक आप किसी अपने के घर जा सकते हैं कोई अपना आपके घर आ सकता है एक लेकिन साथानी इस दिन जरूर बरतनी है इस दिन ठंडी चीजों का या बहुत खटी चीजों का परहेज करना होगा और ऐसे लोग जिने इंफेक्शन पकड़ा हुआ है उनसे फोड़ा स दिस्टेंस बना के रखिएगा उपाय क्या करेंगे इस दिन गुंगोना पानी पीजिए और तुलसा पत्री को अच्छे से धो कर जिवहां के नीचे रखके सूखने के बाद चूसिया उसको उसके बाद तूप दीजिएगा तो मुझी सब ठीक करेंगे चलिए दिन तो आज का विचार जी सुनिए जो धन शुभकारियों से नहीं आता वो कभी नहीं टिकता और बहुत कष्ट भी देता है इसलिए सदा लिखा जाता है शुभ लाब हो वाकई और आज धन की देवी लक्षमी का दिन है तो आज का विचार भी धन से संबंदित और कितनी गहरी बात है अपने जीवन में इस बात का ध्यान आप जरूर रखें बहुत बहुत धन्यवाद गुरूजी आपका दिन शुभ हो समय से पूजा जरूर कर दीजेगा महिया करपा से आपको नाप मिलेगा नामदान नमस्कार भारत बता की जै आज के इस एपिसोड में इतना ही कल फिर होगी आपसे मुलाका तब तक के लिए हमें दीजे अजाज़त और आप देखते रहे एवी पी न कर दो